नमस्कार मैं दिवे आज की इस रोजगार समाचार में आपका स्वागत है आज की इस रोजगार समाचार में हम बात करेंगे BPSC, BTSC, FRI, Indian Army, NPCIL, हिंदुस्तान, Corporal Limited यहां टोटल पदों की संख्या 697 पोस्टों पढ़ें सबसे पहले हम बात करते हैं बिहार Public Service Commission पटना की इसके पोस्ट का नम Associate Professor, प्रोफेसर है इसमें टोटल नमबर ओफ वेकंसी एकसर पोस्ट पढ़ें वह इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के यदि हम बात करें तो SC, ST, जो Male Category के हैं किवल बिहार के उनके लिए 25 रुपे वहीं All Category के Female के लिए जो किवल बिहार के उनके लिए 25 रुपे All Other Category Male Candidates जो बिहार के उनके लिए 100 रुपे वहीं All Category Male और Female जो Other State के हैं उनके लिए 100 रुपे लगेंगे वहीं इसके अंतिम तारीक की अधी हम बात करें तो 17 फड़वरी 2023 की अंतिम तारीक है यहीं इसके ओफिसियल वेबसाइट की अधी हम बात करें तो www.bpsc.bih.nic.in है दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे बिहार टेखनिकल सर्विस कमीशन की इसके पोस्ट का नाम Assistant Director है इसमें टोटल नंबर आफ पेकेंसी 24 पोस्ट पर है वहीं इसके डिसिप्लीन की अधी हम बात करें तो Medical Cardiology, Surgical Cardiology, Pediatrics Cardiology है इसके Educational Qualification की अधी हम बात करें तो MDA, MS या MCH या DM in relevant discipline होना चाहिए वहीं इसके उम्र सीमा की अधी हम बात करें तो केवल पुरुस के लिए 21-37 वर्स और महिलाओं के लिए 21-40 वर्स होनी चाहिए वहीं इसके आवेदन सुल की अधी हम बात करें तो सभी female candidates जो केवल बिहार के हैं उनके लिए 50 रुपे वहीं सभी male candidates जो बिहार के हैं उनके लिए 200 रुपे और सभी male और female candidates जो other state के हैं उनके लिए 200 रुपे लगेंगे इसके अंतिम तारीक की अधी हम बात करें तो 3 फरवरी 2023 की अंतिम तारीक है Official website की अधी हम बात करें तो btsc.pih.nic.in है तीसरे नंबर पर हम बात करेंगे Forest Research Institute देहरादुन की इसके पोस्ट का नाम Technician, Technical Assistant, LDC, Forest Card, Steno, Storekeeper, Driver और MTS है यहां total number of vacancies 72 पोस्ट पढ़े हैं वहीं इसके educational qualification के अधी हम बात करें तो metric या ITI या 10 plus 2 diploma bachelor degree in relevant discipline होना चाहिए इसमें नियुनतम उम्र सीमा 18 वर्स वहीं अधिकतम उम्र सीमा 30 वर्स है इसके आवेदन सुल की अधी हम बात करें तो undeserved या OBC या EWS के लिए 1500 रुपे वही ST या ST या PWD या female के लिए 700 रुपे होंगे इसके अंतिम तारीक की अधी हम बात करें तो इस जनवरी 2023 इसकी अंतिम तारीक है इसके ओफिसिल वेबसाइट की अधी हम बात करें तो fri.icfre.gov.in है चौते नंबर पर हम बात करेंगे इंडियन आर्मी की इसके पोस्ट का नाम सौट सर्विस कमिसन टेकनिकल ओफिसर है इसमें टोटल नंबर ओफ फेकेंसी जेक्स को इकानवे पोस्ट पढ़ है इसके डिसिप्लीन का नम सिविल कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रोनिक्स, मेकेनिकल, टेकनिकल और नॉन टेकनिकल है वह इसके educational qualification की अदि हम बात करें तो Bachelor Degree in Relevent Discipline होना चाहिए ज़िज इसके अम्र सीमा के हम बात करें तो नियुनतम उम्र सीमा 20 वर्स और अधिकतम उम्र सीमा 35 वर्स होनी चाहिए यदि इसके आवेदन सुल्क की बात करें तो यहां कोई भी आवेदन सुल्क नहीं लगने है इसके अंतिम तारिक 9 फरवरी 2023 है यदि इसके ओफिसिल वेबसाइट की हम बात करें तो joinindiarmy.nic.in है पाचवे नमबर पर हम बात करेंगे Nuclear Power Corporation of India Limited की इसके पोस्ट का नाम Trade Apprentice है इसमें Total Number of Vecancies 295 पोस्ट पर है वही इसके Educational Qualification की अधी हम बात करें तो ITI Pass and Relevant Trade होना चाहिए वही इसके उम्रसीमा की हम बात करें तो इसके उम्रसीमा 14-24 वर्स होगी वही इसके आवेदन सुल्क की अधी हम बात करें तो इसमें कोई भी आवेदन सुल्क नहीं लगने है अब हम बात करेंगे इसके अंतिम तारीक की तो इसके अंतिम तारीक 25 जनवरी 2023 है वही इसके Official Website की अधी हम बात करें तो www.npcil.nic.in है छटे नमबर पर हम बात करते हैं दोस्तान कॉपर लिम्टेड की इसके पोस्ट का नाम Workman है टोटल नमबर ओफ वेकेंसी यहां 54 पोस्ट पर है महिस के Educational Qualification को यदि हम देखे तो Class 10 या 10 प्लस 2 या Diploma या BA या BSC या B.com या BBA in relevant discipline होनी चाहिए महिस के उम्र सीमा की यदि हम बात करें तो अधिकतम उम्र सीमा यहां 40 फर्स होनी चाहिए यदि इसके आवेदन सुल्क की हम बात करें तो Undreserved OBC या EWS के लिए 500 रुपे और Other Candidates के लिए कोई आवेदन सुल्क नहीं लगेंगे इसके अंतिम तारीक 31 जनवरी 2023 है इसके ओफिसल वेबसाइट की यदि हम बात करें तो www.hindustancopal.com है आज की स्रोजगार समाचार में इतना ही हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाल